नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Dream Dose पे। आशा करता हूँ आप सब लोग पढ़ रहे होंगे, ठीक है। और ये सेशन हमेशा की तरह एक मार्क सीरीज जिसमें हम लोग बहुत ही कम समय में एक अच्छा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, इससे पहले जो मैंने टॉपिक आपको करवाया पंद्रह टॉपिक ऑलरेडी हम लोग ने कंप्लीट कर लिया है। जो पहले वाला टॉपिक हमने कंप्लीट किया था वो है आपका इंडियन, मतलब इंडिया में जो झीलें हैं, जो लेक है उसके ऊपर, उसमें काफ़ी सारे हमने पढ़े थे। आज हम लोग वर्ल्ड के लेवल पे बात करेंगे। जो मैंने आपको ऑलरेडी समझाया कि कुछ पोर्शन ऐसे हैं जो आपको सिलेबस से मेंशन नहीं रहता है, कि वर्ल्ड से आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी मेंशन नहीं रहता है, पर कुछ पोर्शन ऐसे होते हैं जहां से आपको पूछ लिया जाएगा, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट है with respect to Daroga mains and enforcement SI और BSSC, ठीक है, जो वन डे एग्जाम है मैं उसको दिमाग में लेके चल रहा हूँ। ऐसे पढ़ने के लिए बहुत सारी चीज़ें, बट जब भी ये टॉपिक आप पढ़ोगे सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले ये चीज़ आप कंप्लीट करोगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं एक मार्क का हमारा डेली का सीरीज, ठीक है। देखो तो सबसे पहले तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि स्टडी ऑफ लेक क्या बोला जाता है, तो लिम्नोलॉजी बोला जाता है, ठीक है। देखो और एक चीज़ कीजिएगा, देखो गाइस, आप लोगों का सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अगर आप वीडियो को शेयर नहीं करोगे, ठीक है, तो हमें मोटिवेशन वो नहीं मिल पाता, क्योंकि टाइम जो होता है आप समझ सकते हो, बहुत ही टाइम निकाल के वीडियोस बनाए जाते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ शेयर ज़रूर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए, कमेंट किया कीजिए, ठीक है। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। देखो तो लेक के बारे में मैंने आपको बता रखा है। देखो अब मैं किस तरीके से चीज़ों को कनेक्ट करूंगा ताकि चीज़ें अंत तक आपको पूरी तरीके से याद हो जाए। पहला, झील का नाम और यहाँ लोकेशन दिया हुआ है, कैस्पियन झील, ठीक है। तो ये क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा लेक, दुनिया का सबसे बड़ा झील अगर कोई है तो वो है आपका कैस्पियन लेक, ठीक है। अब ये कहाँ है, तो ये है आपका, मैं इसको बाद में आपको मैप से भी समझाऊंगा थोड़ा, ठीक है, क्योंकि मैप बहुत you, Eurasia, Eurasia मतलब यूरोप और एशिया के दोनों पार्ट को ये कवर करता है, ठीक है। कुछ पार्ट इसका एशिया में, कुछ पार्ट इसका आपका यूरोप में, ठीक है। तो बेसिकली कौन से कौन से कंट्री को करता है, ठीक है, मैं आपको बता भी दूंगा कि एग्जैक्टली आपको क्या क्या याद भी रखना है। देखो तो देखो Kazakhstan, Russia, Turkmenistan, Azerbaijan and Iran, total एक दो तीन चार पांच, पांच कंट्री को बेसिकली ये ऑलमोस्ट इसको टच करता है, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन यहां से आपको पूछा जाएगा कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा, ठीक है, लेक कौन सा है, तो आप बोलोगे कैस्पियन। एक क्वेश्चन यहां से और पूछा जाता है, याद रखिएगा ये दुनिया का सबसे बड़ा लेक तो है ही, साथ में दुनिया का सबसे बड़ा खरे पानी का भी लेक है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखना है, दो चीज, पहला दुनिया का सबसे बड़ा लेक कैस्पियन लेक, दूसरा क्वेश्चन दुनिया का सबसे बड़ा खरे पानी का लेक, ठीक है, मतलब फ्रेश वाटर लेक नहीं है ये, खरे पानी का लेक, तो वो भी कैस्पियन। कहाँ है, तो यूरोप और एशिया दोनों को टच करता है। स्पेशली पांच कंट्री जिसको ये टच करता है, Kazakhstan, Russia, Turkmenistan, Azerbaijan and Iran. इतना क्वेश्चन आपको यहां से पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सुपीरियर, ठीक है।
ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, अगर पूछे कॉन्टिनेंट तो समझ में आया ना, यूरोप और एशिया दोनों को कवर करता है। नेक्स्ट है आपका सुपीरियर। अब ये कहाँ है, तो ये है आपका नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका में बहुत सारे हैं, ठीक है, पर हम कुछ इंपॉर्टेंट पे ही बात करेंगे। तो सुपीरियर है आपका कनाडा और यूनाइटेड स्टेट। मैक्सिमम जो है ना नॉर्थ अमेरिका में ये दोनों के बॉर्डर पे ही है, ठीक है। बट एक और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा लेक ऐसा है जो एग्जैक्टली यूनाइटेड स्टेट में ही है, मतलब यूएस में ही है, उस पर हम लोग बात करेंगे। अभी आप याद रखो कि सुपीरियर लेक, ठीक है, सुपीरियर लेक है आपका, ये है आपका कनाडा और यूनाइटेड स्टेट, मतलब ये कहाँ है आपका, कौन सा कॉन्टिनेंट में, तो नॉर्थ अमेरिका में है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान से समझना जिस तरीके से मैं समझा रहा हूँ। और ये दुनिया का सबसे बड़ा, ठीक है, ताजे पानी का, ठीक है, अगर पूछे कि खरे पानी का सबसे बड़ा कौन है तो कैस्पियन है। दुनिया का सबसे बड़ा कौन है वो भी कैस्पियन है। बट अगर पूछे कि फ्रेश वाटर लेक या ताजे पानी का सबसे बड़ा कौन सा है तो आपको याद रखना है सुपीरियर। अब कैसे याद रखोगे, देखो सुपीरियर क्या है, दुनिया का सबसे फ्रेश वाटर लेक है, ताजे पानी का, तो कैसे याद रखोगे, सुपीरियर से याद रखना स्वीट, ठीक है, अगर एकदम ताजा है तो ये स्वीट है। और ये क्या है, कैस्पियन, कैसे पिए यार, बहुत कैसे पिएगो तुम, कैसे पियोगे, बहुत खरा है ये बोलते हैं ना, तो कैसे पियोगे, कैस्पियन से कैसे पियोगे मतलब ये सबसे खरा है, और सुपीरियर से स्वीट, तो स्वीट है मतलब ये फ्रेश है। तो इतना क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखने हैं, आगे चलते हैं, ठीक है। ये दोनों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था, जब पूछा जाता है तो मैंने इसको कवर करवा दिया, ठीक है। अब देखो विक्टोरिया, ठीक है, ये है आपका विक्टोरिया और ये है आपका युगांडा, केन्या एंड तंजानिया। अब ये क्या है, तो ये याद रखना, अगर पूछे कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा लेक कौन सा है तो आप क्या बोलोगे, विक्टोरिया, ठीक है। और एक चीज याद रखना, ये केन्या और तंजानिया ये जो दो कंट्री है इसका इंटरनेशनल बाउंड्री में एक्स्ट्रा पॉइंट इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैं थोड़ा सा ऊपर ले ले रहा हूं, ठीक है, ताकि क्वेश्चन बाहर जाए ही नहीं, ठीक है। तो ये विक्टोरिया, ठीक है, केन्या और तंजानिया, ठीक है, विक्टोरिया, मैंने बोला है ना मिसिलिनियस विविध का आपका पूरा का पूरा डर खत्म कर दूंगा, ठीक है। आप बस बने रहो, थोड़ा सपोर्ट आप बस इतना कीजिएगा कि आप चीजों को शेयर कर दिया करो, ठीक है। तो विक्टोरिया जो है the largest lake in Africa, तो अफ्रीका का सबसे बड़ा लेक कौन सा है, विक्टोरिया। विक्टोरिया लेक कहाँ है, अफ्रीका में है। ये दो कंट्री को अलग करता है, मतलब दो कंट्री का इंटरनेशनल बाउंड्री डिसाइड करता है, किसका, तो केन्या और तंजानिया का। और कौन से तीन कंट्री को टच करता है, युगांडा, केन्या और तंजानिया, ठीक है। <clears throat> इसके साथ ये <clears throat> सॉरी, इसके साथ एक चीज और याद रखोगे, एक और है हुरोन, ठीक है। तो ये कहाँ है, अगेन आपका नॉर्थ अमेरिका में, जैसे कि मैंने बताया बहुत सारे नॉर्थ अमेरिका में आपको झील मिल जाएगा जो बेसिकली बाउंड्री पे बसा है कनाडा एंड यूनाइटेड स्टेट, ठीक है।
अगर आप इसको याद करना चाहो, ठीक है, तो एक आ, अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू एफ देखते थे, ठीक है, तो उसमें हुरिकेन था, ठीक है, हुरिकेन एक था जो कि यूएस का था, तो उसी तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो हुरोन तो कहाँ है, कनाडा और यूनाइटेड स्टेट। अगर कौन सा कॉन्टिनेंट बोले तो नॉर्थ अमेरिका, इसका अगर कॉन्टिनेंट बोले तो अफ्रीका महाद्वीप, और ये जो है आपका महादेश, और ये, ये तीन कंट्री को टच करता है। समझ में आया? चलो बेटर होगा कि आप लिख लो, ठीक है, अगर लिख लोगे ना तो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। अब ये देखो, ये बैकाल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बैकाल ये दुनिया का सबसे डीपेस्ट, मतलब सबसे जो बोलता है ना डीपेस्ट, मतलब जो बहुत गहरा है ये, ठीक है। तो दुनिया का सबसे गहरीला झील और दुनिया में सबसे बड़ी मात्रा में मीठे पानी की झील। अब मैं इसका मतलब समझाता हूँ क्या है। देखो, अगर आपको बोले कि दुनिया में, दुनिया का सबसे बड़ा, मतलब बड़ा मतलब बड़ा, ठीक है, बाई एरिया, ठीक है, क्षेत्रफल के हिसाब से दुनिया में सबसे बड़ा फ्रेश वाटर का लेक बाई क्षेत्रफल, तो क्या बोलोगे, सुपीरियर, ठीक है, जो कि कहाँ है आपका, नॉर्थ अमेरिका में है, जो कि मैंने आपको यहाँ अभी करवाया था, ठीक है, ये देख लो नॉर्थ अमेरिका में कनाडा। बट अगर बोले ऐसा कौन सा लेक है जिसमें सबसे ज्यादा पानी है फ्रेश वाटर, तब क्या बोलोगे, बैकाल। अब वो थोड़ा दिमाग भी लगा लोगे, बहुत डीप है, बहुत गहरीला है, तो पानी ज्यादा है इसमें, ठीक है। और ये तो दो क्वेश्चन, सबसे पहला सबसे डीपेस्ट सबसे गहरीला कौन सा है, तो बैकाल है, ठीक है। और अगेन ये इसमें सबसे ज़्यादा फ्रेश वाटर पानी है, और ये कहाँ है, तो याद रखिएगा रसिया में है, ठीक है। एक चीज़ आप याद रखना, अगर आप चाहते हो कि आपका ये लेसन, ठीक है, या ज्योग्राफी जो भी आपका बहुत अच्छा हो जाए ना, तो प्लीज़ ये सब चीज़ों को ना आप मैप में देखो। मैं थोड़ा एग्जाम्पल आपको दिखाऊंगा, बट आपके पास एक मैप रहना चाहिए ताकि चीज़ों को आप समझ पाओ। मिशिगन, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक ऐसा, ऐसे जितना भी नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, नॉर्थ अमेरिका महादेश में जितने भी आपको बेसिकली, आ, लेक दिखेंगे, झील दिखेंगे, वो बाउंड्री पे बसा हुआ है यूएसए का और कनाडा का। पर ये जो है आपका पूरी तरीके से, तो याद रखिए मिशिगन एक ऐसा लेक है जो पूरी तरीके से नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, यूएस में पूरी तरीके से, ठीक है, याद रखना। ग्रेट बियर, अब ये देखो ग्रेट ग्रेट, ठीक है, ये दोनों जो है आपका कनाडा में, ठीक है, तो Great Bear Lake and Great Slave Lake ये कहाँ है आपका कनाडा में, ठीक है, मिस मत कीजिएगा। मलवाई लेक, ठीक है, मलवाई, अब ये क्या है, तो मलवावी, मोजाम्बिक्यू एंड तंजानिया, ठीक है, ये तीन कंट्री में है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ ये है कि जो सबसे ज़्यादा डिफरेंट टाइप ऑफ फिश का प्रजाति पाई जाता है वो इसी लेक में पाया जाता है। तो कहाँ पाया जाता है, तो मलावी में पाया जाता है, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद है, मैं एकदम एग्जाम पॉइंट के व्यू से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। लार्जेस्ट लेक, ठीक है, अगर पूछा जाए कि यूरोप का लार्जेस्ट लेक कौन सा है, अगर आपको पूछ लिया जाए तो लदोगा, ये पूछा गया है, याद रखिएगा, लार्जेस्ट लेक यूरोप का कौन सा है, लदोगा, जो कि रसिया में है। अगेन एक जो मैंने आपको कराया था कौन सा, रसिया का बैकाल, काल है काल, भाई घुस गया ना अंदर तो निकल नहीं पाएगा, ठीक है, तो बैकाल काल है मतलब पूरा एकदम डीप है ये, तो ये बैकाल एंड लदोगा दोनों आप याद रखिएगा, ठीक है।
रसिया का पता है कुछ पार्ट यूरोप में भी कंसीडर होता है, इसलिए ये आपका यूरोप लिखा हुआ है। तो लदोगा भी कहाँ है आपका? रूस में, ठीक है। वोस्टॉक बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अंटार्कटिका का अगर पूछे कि लार्जेस्ट लेकिन अंटार्कटिका कौन है, तो वोस्टॉक है, ठीक है। बलकास, अगेन ये पूछा गया था इसलिए मैंने ले लिया, तो ये कहाँ है आपका? बलकास, ठीक है। तो कहाँ है आपका? कजाकिस्तान में, ठीक है। टिटिकाका, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये क्या है कि आपका, ये देखो, ये आपका साउथ अमेरिका में, ठीक है। आपको पता होगा बोलिविया, पेरू, ये सब साउथ अमेरिका में। आपको एक बार मतलब दिखाऊंगा, ठीक है, आप शांति से देखते रहो। टिटिकाका सबसे हाइट पे बसा, अगर कोई सबसे ज्यादा ऊंचाई पे अगर पूछा जाए कि सबसे ज्यादा ऊंचाई पे कौन सा लेक है, कौन सा झील है, तो क्या बोलोगे? टिटिकाका। आप याद कैसे रखोगे? टी, देख रहे हो कितना ऊंचा है, टी, टी, मेरे साथ बोलो टी, अरे इतना लंबा है टी तो ट्री है, ट्री, ट्री, ठीक है। तो टिटिकाका, ठीक है, ये दुनिया का सबसे ऊंचाई पे बसा हुआ है, ये याद रखिएगा। वही मैंने इंडियन में क्या करवाया था आपको जल्दी से बताओ, मुझे नीचे कमेंट करोगे। मैंने आपको बताया था कि इंडिया में सबसे ऊंचाई पे कौन सा लेक है, कौन सा झील है, ठीक है। आप मुझे जल्दी से बताओगे, मैं स्टेट बता देता हूँ, सिक्किम में, ठीक है। आप मुझे जल्दी से कमेंट करोगे, ठीक है। और ये बोलिविया एंड पेरू में है, ठीक है, समझ में आया। अब देखो कुछ चीज़ मैं समझाता हूँ, मैं इसलिए ये समझा रहा हूँ कि चीज़ों को आपको रटना नहीं है, ठीक, ठीक है। देखो जैसे कि मैं कैस्पियन का बात किया था, कैसे पिए कैसे पिए, कहाँ, यूरेशिया में, यूरोप और एशिया में, ठीक है। तो ये देखो, ये जो अगर पार्ट देखोगे, इसको आप खुद से मैप से देखना, ठीक है। आपके पास मैप होगा, ये देखो कैस्पियन सागर, तो ये है आपका कैस्पियन, ठीक है। तो ये याद रखना कैस्पियन है, ठीक है। यहाँ देखो, तो जैसे जैसे मैंने आपको बताया था कि रसिया, ठीक है, आपका अजरबैजान, ठीक है, तो ये सब जितना जो पांच कंट्री बनाया था ये यहाँ है, देखो ये है। तो इस तरीके से आपको देखना पड़ेगा। ये आपका देखो रसिया, ठीक है, एशिया में भी आता है कुछ पार्ट इसका, यूरोप में भी कंसीडर होता है, ठीक है। अब एक चीज और याद रखना, एक एरल सी है यहाँ, ठीक है, ये भी एक आपका काइंड ऑफ आप लेक मान लो इसको। तो ये यहाँ देख लो ये एरल सी है, ठीक है। तो ये पूछा जाता है कि एरल सी, याद रखना, मैं लिख देता हूँ यहाँ एरल सी कौन से दो कंट्री को अलग करता है, तो एक है आपका कजाकिस्तान, एक है उज्बेकिस्तान। प्लीज लिख लो, ठीक है। यहाँ देखो एरल, आपके पास मैप होगा ना, मैप निकालो, ठीक है। यहाँ देखो ये कैस्पियन है, यहाँ आपका ये उज्बेकिस्तान है। उसी तरीके से ये आपका पूरा का पूरा नॉर्थ अमेरिका हो गया, ठीक है, ये आपका साउथ अमेरिका हो गया, ठीक है। पेरू वेरू जो मैंने बोला था, यहाँ पेरू देख सकते हो। तो एग्जैक्टली ये वर्ल्ड मैप है जितना मैं दिखा पाया, ऐसे बहुत सारे आपको स्पेशली आप लेक के ऊपर भी मैप देख सकते हो, ठीक है। तो झीलों का अध्ययन को क्या बोला जाता है? लिम्नोलॉजी। कैस्पियन सागर सुपीरियर, मैंने क्या बोला था, कैस्पियन कहाँ है आपका, कैसे पिए, तो दुनिया का सबसे खरे पानी का ये झील है, और यही सुपीरियर जो है आपका सुपीरियर झील सबसे मीठे पानी का झील है, ठीक है। रिवीजन कर पा रहा हूँ। अब ये देखो यहाँ वो जो मैंने कैस्पियन आपको बताया था, ठीक है, थोड़ा और अगर करीब से हम लोग देख ले, देखो मैं इसलिए बस ये इसलिए दिखा रहा हूँ ना, बस एक ही मेरा मोटिव है ताकि आप भी अपना, ये देखो कैस्पियन यहाँ है, ठीक है, देख रहे हो यहाँ कैस्पियन, ये देखो मैं एरल सी का इसका बात कर रहा था, ये कजाकिस्तान हो गया, ये उज्बेकिस्तान हो गया, ठीक है।
तो चीज़ें समझ में आ गया होगा। बैकाल मैंने बता दिया रसिया में जो कि सबसे डीपेस्ट है, विक्टोरिया मैंने आपको बता दिया, ठीक है, जो कि आपका, ठीक है, जो आपका मैंने ये भी बताया था ना, विक्टोरिया जो अफ्रीका में है, जो ये तंजानिया और केन्या का बीच में एक बाउंड्री बनाता है, ठीक है। सो एक चीज और याद रखना कि किस देश को हजार झीलों का लैंड ऑफ थाउजेंड, इसको इंग्लिश में बोला जाता है लैंड ऑफ थाउजेंड, ठीक है, लैंड ऑफ थाउजेंड लेक, ठीक है, किसको बोला जाता है? तो ये बोला जाता है आपका फिनलैंड को, याद रखिएगा, ठीक है। चलो, तो आशा करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आया होगा। बस इतना आप करना, ठीक है, सपोर्ट नहीं करोगे तो चीज़ें उस लेवल तक मैं नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। चीज़ें बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको करवा रहा हूँ। और मिसलिनियस का एक जो डर है कि सर वर्ल्ड में क्या पूछेगा और क्या-क्या पूछ सकता है, हर एक टॉपिक में आपको करवा दूंगा। जस्ट मेक श्योर आप नीचे कमेंट करो, बताओ कि हाँ सर चीज़ें समझ में आ रही। So study well, study hard and make sure share जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद गाइस।